नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे। आज मार्केट साइडवेज था और कंसोलिडेशन में था, तो कल क्या मार्केट में एक ब्रेकडाउन आ सकता है? क्योंकि ब्रेकआउट के साइड पे तो मैं वैसे ही आपको अवॉइड कर रहा हूँ कि पिछले कुछ दिनों से कंटिन्यूसली कि आप बाय साइड पे थोड़ा सा फोकस मत रखो, लेकिन सेल साइड पे ज़रूर फोकस रखिएगा, क्योंकि जब भी एक प्रॉफिट बुकिंग आए या फिर शार्प सेलिंग आए तो वो सेलिंग आपसे कभी मिस ना हो, क्योंकि बाइंग साइड पे आपका मार्केट बहुत धीरे धीरे ही जाएगा, बट सेलिंग के लिए अगर मार्केट आया तो काफ़ी तेज़ी से नीचे आ सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो यही पॉइंट हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और यहाँ पे हम समझेंगे कि निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा कैसा बना हुआ है और साथ ही साथ अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है। अगर हम बात करें आज मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग का ये प्रेशर रहेगा। यहाँ पे बाइंग साइड तो आपको कोई काम करना नहीं है और अगर कुछ इंपॉर्टेंट लेवल टूटते हैं तो आपको काफ़ी हद तक एक सौ से डेढ़ सौ पॉइंट तक की भी गिरावट देखने को मिल सकती है। अब वो इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है इसको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मार्केट एट 11 के हिसाब से कंटिन्यूसली मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग बनी रही और कह सकते हैं थोड़ा सा मार्केट साइडवेज सा जाता हुआ दिखाई दिया है। वहीं बैंक निफ्टी भी आप देख सकते हो, यहाँ पे बैंक निफ्टी की अगर हम बात करें तो बैंक निफ्टी ने भी पूरा एक परफेक्टली कंसोलिडेशन यहाँ पे किया है और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि 42,000 को इसने आज होल्ड किया हुआ है, ठीक है ना। आज होल्ड किया है इसका मतलब क्या है कि ब्रेक नहीं करेगा? नहीं, ये बिल्कुल ब्रेक करेगा और जब भी ब्रेक करेगा ना आपको एक अच्छी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम वाली सेलिंग देखने को मिल सकती है, यानी हमारे लिए एक नेगेटिव अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बन सकती है, ठीक है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखा करिए कि जब एक पहला मोमेंटम होता है, यानी मार्केट गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद ये एक पहला मोमेंटम हुआ है, यानी पहले दिन एक मोमेंट हुआ है, तो अगले दिन नॉर्मली क्या होता है, अगर थोड़ा बहुत मार्केट प्रॉफिट बुकिंग के लिए आता है तो वो पुल बैक में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। क्योंकि ये फर्स्ट अटेम्प्ट सेलिंग थी तो जाहिर सी बात है पुल बैक आना के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि price action कब बनता है आपका, यहाँ से क्या था, ये price action ऊपर गया, फिर इसने एक रिट्रेसमेंट दिखाया, अब ये ऊपर गया, क्या इसने इस हाई को निकाला? नहीं निकाला। अब जैसे ही इसको लेवल को ब्रेक करेगा, यानी इस लो को ब्रेक करेगा, तो आपका price action यहाँ पे क्या है, नेगेटिव बनता हुआ दिखाई देगा। तो इसका मतलब क्या है कि अब जो सेलिंग आएगी वो हो सकता है आपको थोड़ी सी एग्रेसिव वाली देखने को मिल सकती है, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आया आपको। इसको हम टेस्ट कर लेते हैं, निफ्टी का पीछे का चार्ट चलते हैं कि जब निफ्टी ने इससे पहले जो अटेम्प्ट किया था यहाँ पे आपका 18,300 के करीब जाने का, तब मार्केट में क्या हुआ था, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पे ये देखो इसने यहाँ से, यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमारा ये 18,000 क्रॉस हुआ, ये हमारा 18,000 क्रॉस हुआ। इसके बाद इसने कंटिन्यूसली क्या था, ऊपर का मोमेंटम बनाया हुआ था, ठीक है। यहाँ पे ये सेलिंग आई थी, ऊपर चला गया। फिर क्या हुआ, मार्केट गैप अप खुला 18,250 से, वहाँ से सेलिंग आई और बाइंग में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद जब इसने नेगेटिव price action बनाना स्टार्ट किया, आप देख रहे हो यहाँ पे, तो ऑलमोस्ट 18,000 तक ये आ गया था। तो ये पॉइंट आप समझ लीजिए, जब फर्स्ट trend बनता है, यानी फर्स्ट trend बना और जो प्रॉफिट बुकिंग आएगी, मैक्सिमम चांसेस हैं ये एक बाइंग में कन्वर्ट हो जाती है। अब ये हाई निकलना बहुत ज़रूरी होता है, अगर नहीं निकल पा रहा इसका मतलब ये है कि जब ये दोबारा नीचे आएगा तो इस लो के नीचे एक एग्रेसिव सेलिंग आ सकती है, क्योंकि जिन लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग किया है, यहाँ पे जिन लोगों ने लॉन्ग किया है उनका स्टॉप लॉस क्या है, यही है। यहाँ से 50 पॉइंट लगा के आप चल सकते हो यहाँ से। तो जैसे ही लेवल ब्रेक करेगा, इन यहाँ वाले लोगों, लॉन्ग वालों को ज़्यादा तकलीफ़ होने वाली है, क्योंकि ये ऑलरेडी मोमेंटम मिसिंग के बाद लॉन्ग किया हुआ है। जिन लोगों ने नीचे किया है उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो प्रॉफिट में बैठे हैं, उनके लिए ये प्रॉफिट बुकिंग एरिया है। बट इनके लिए दिक्कत है जिन्होंने फर्स्ट जो सेल ऑफ आया था उसमें इन्होंने लॉन्ग किया था, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आ गया। अब चलते हैं अपने मार्केट की एनालिसिस करते हैं। तो करंटली अगर हम यूएस मार्केट को देखें तो इंडेसेस फ्यूचर्स में यहाँ पे देखने को क्या मिल रहा है हमें कि करीब डाउ 100 पॉइंट नेगेटिव है और नैस्डैक भी करीब 90 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। अब इसके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है, वो भी आप ध्यान रखिएगा। देखो 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा यहाँ पे लगाया हुआ है मैंने। अब यहाँ पे क्या हुआ है आप देखो, इसको आवली कर लेते हैं। देखो यहाँ से ये मोमेंटम हुआ, ये फर्स्ट सेलिंग आई, बाइंग में कन्वर्ट हो गई है। अब ये आज ये गैप डाउन में कामकाज कर रहा है, ठीक है ना। तो अगर इसने जब भी ये लेवल ब्रेक किया 33,500, तो यहाँ से एक शार्प सेलिंग आ सकती है। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। और जब भी ये लेवल ऊपर की तरफ निकालेगा तो एक अच्छी खासा ब्रेकआउट भी यहाँ पे हो सकता है। यानी जब तक ये 34,000 से लेके और 33,400 के बीच में स्टक है तब तक ये कंसोलिडेशन में रहेगा। और ये कंसोलिडेशन में रहेगा तो हम वैसे ही ऊपर नहीं जा पा रहे, क्योंकि हमारे पास, मैंने आपको बोला ना, ऊपर जाने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए इस टाइम निफ्टी को और बैंक निफ्टी को भी, क्योंकि सपोर्ट किसका मिल रहा है अभी तक, सिर्फ आपका H D F C twins का, जो कि निफ्टी को 18,300 के ऊपर सस्टेन कर रखा है। जैसी उनमें अगर प्रॉफिट बुकिंग आई या ओवरऑल मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग अगर थोड़ी सी भी गहराई, तो बहुत तेज़ी से निफ्टी 18,000 की तरफ भागेगा। ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आ गया। अब चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे।
अब यहाँ पे आप देखो निफ्टी की क्लोजिंग आई है अठारह हज़ार तीन सौ की, तो अगर आप देखोगे तो अठारह हज़ार तीन सौ की कॉल पे इकतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पुट पे छप्पन लाख का ओपन इंटरेस्ट है। मीन्स पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस अभी भी बना हुआ है कि मार्केट ऊपर जा सकता है, ठीक है। अठारह हज़ार दो सौ की पुट पे अड़तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, कॉल पे सिर्फ ग्यारह लाख का ओपन इंटरेस्ट है। अठारह पाँच सौ की बात करते हैं तो अठारह पाँच सौ पे आपको दिखेगा सिक्सटी एट लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे और पुट साइड पे कितना है टेन लाख का। अठारह चार सौ की कॉल पे चौंसठ लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे कितना है अठारह लाख का। अब एक चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो मैं आपको ऑप्शन चेन के हिसाब से बता देता हूँ, वो है अठारह हज़ार दो सौ पचास। इसके नीचे अगर निफ्टी ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आपको अपनी लॉन्ग की पोजीशन से एग्जिट कर लेना चाहिए। ये पॉइंट क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए, ठीक है। ये ऑप्शन चेन डाटा के हिसाब से क्यों है, क्योंकि अठारह तीन सौ का प्रीमियम कितना है सेवेंटी सेवन, पुट राइटर है यहाँ पे फिफ्टी सिक्स। इसका मतलब क्या है, जैसे अठारह हज़ार दो सौ पचास के नीचे जाएगा तो क्या होगा, ये पुट का प्रीमियम क्या होगा, बढ़ने लगेगा। जाहिर सी बात है बढ़ने लगेगा तो क्या यहाँ पे इनका ब्रेक इवन कितना है, अठारह हज़ार दो सौ तीस का ब्रेक इवन है। और जैसे ही इसके नीचे जाएगा तो इनमें क्या है, पैनिक आने की सिचुएशन बनती हुई दिखाई देगी, फिर ये अपनी पोजीशन हल्की कर सकते हैं। तो इसीलिए अठारह हज़ार दो सौ पचास एक इम्पॉर्टेंट लेवल होगा जो आपको फोकस रखना है, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। अब देखो सिंपल सी चीज़ है, कल अगर आप इस लेवल के आसपास कहीं भी खुलते हो, एक बार आप शॉर्ट करके काम कर सकते हो, टारगेट आपके पास है आज का लो, और अगर आज का लो ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट होगा आपके पास अठारह हज़ार दो सौ पचास का। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा कि ऊपर आप खुल रहे हो, नेगेटिव price action जैसी बने आप इमीडिएटली शॉर्ट कर सकते हो। ये पॉइंट आप क्लियरली समझ लीजिए। बाय करने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि बाइंग के केस में मार्केट जाएगा ऊपर धीरे धीरे, ऐसा नहीं है कि एकदम से खुलते ही दो तीन सौ पॉइंट भागता चला जाएगा, वो जाएगा धीरे धीरे। अगर आपके फेवर में ट्रेड चलेगी, लेटर सपोज मार्केट खुला और आपने शॉर्ट किया और आप उस केस में आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो अठारह हज़ार चार सौ पचास का, या फिर अठारह हज़ार चार सौ पच्चीस या चार सौ तीस का स्टॉप लॉस लगा सकते हो, और आपकी ट्रेड अगर आपके फेवर में चली गई तो आपको एक कंटिन्यूसली प्रॉफिट मिल सकता है, क्योंकि आज भी मार्केट डे लो पे जाके क्लोज हुआ है। और जब मार्केट डे लो पे लास्ट टाइम क्लोज हुआ था, ये क्लोजिंग आई थी, तो उसके बाद नेक्स्ट डे एक अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिली थी करीब एक सौ अस्सी पॉइंट की। ये पॉइंट आपको मैं क्लियरली यहाँ पे समझा रहा हूँ। और जैसे ही ये अठारह हज़ार दो सौ साठ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो फिर ये इसके बाद एक ये पूरा गैप है, ठीक है ना, और ये गैप फिल कर सकता है और हो सकता है ये फ्लो में नीचे चला जाए दो तीन सौ पॉइंट। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। तो शॉर्ट साइड की पोजीशन को मिस मत करिएगा, बाय साइड पे मिस होता है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी ने आज क्या किया है, फोर्टी टू थाउजेंड को होल्ड करने की कोशिश करी है पूरी पूरी। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है ये 41,900 के अगर नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप सेल करके काम करिए, टारगेट होगा 41,600 और अगर ये भी ब्रेक हो जाता है तो नेक्स्ट टारगेट आपके पास है 41,300 का। अब एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, ऊपर के लेवल पे अगर जब भी मार्केट ऊपर खुल भी रहा है ना तो एक रेड कैंडल ही बना रहा है, कोई बाइंग की कैंडल नहीं है, मतलब ग्रीन कैंडल नहीं बन रही है, रेड कैंडल ही बन रही है। इसका मतलब क्या है, प्रॉफिट बुकिंग और सेलिंग का प्रेशर है ऊपर के लेवल पे। बस मार्केट ये देख रहा है कि कैसे नेगेटिव क्यूज़ हमें मिलें और मार्केट को नीचे पटक दिया जाए। अगर बायर इतने ज़्यादा स्ट्रांग होते अभी तक तो मार्केट को ईजिली ऊपर ले जा सकते थे, बट चांसेस वेरी हाई कि जैसे ये नीचे अगर इस बार ये इकतालीस हज़ार नौ सौ के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो एक बार एक स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आपको मार्केट एक साइडवेज सा ही दिख रहा है, क्योंकि आप देख रहे हो सारी कैंडल आपको छोटी-छोटी डोजी टाइप की कैंडल दिख रही हैं। अब यहाँ पे एक बड़ी कैंडल ऐसे बन सकती है, ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। अब हो सकता है ये कल परसों ट्रेडिंग सेशन में बन जाए या फिर मंथली सीरीज में बन जाए, लेकिन बनेगी ज़रूर, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड है और यहाँ से इसको एक करेक्शन चाहिए चाहिए अराउंड 39,000 तक का या मे बी 38,000 तक का, तब जाके हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दोबारा जब रैली आएगी तो ये हायर साइड पे सस्टेनेबल होगी। और कंटिन्यूसली मार्केट ने कुछ गैप्स भी बनाए हुए हैं, निफ्टी के अंदर भी गैप है अराउंड आपका 17,800 के आसपास गैप है, फिर 18,000 में क्लोजिंग आई थी, उसके बाद 300 पॉइंट गैप अप खुल गया था, वो भी एक गैप है। तो कंटिन्यूसली गैप है और जिस दिन भी मार्केट में थोड़ा सा नेगेटिविटी फैली उस दिन ये गैप सारे फिल होते हुए दिखाई देंगे। ठीक है, इस बार अगर ग्लोबल मार्केट में सेलिंग आती है तो चांसेस वेरी हाई कि हम उनके साथ गिर सकते हैं, क्योंकि हम ऑलमोस्ट टॉप पे ट्रेड कर रहे हैं और हमारे लिए अब आगे आने वाले दिनों में कुछ इवेंट्स भी हैं, आप उन पे भी फोकस रखिएगा। आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी है आपको 4 से 5 दिसंबर के आसपास, तो उससे पहले हो सकता है आपको थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाए। ठीक है, ग्लोबल मार्केट के सिचुएशन में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में आपको देखो 100 पॉइंट डाउ फ्यूचर और नैस्डैक फ्यूचर भी करीब 80 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। यूरोपियन मार्केट फ्लैट से कामकाज कर रहे हैं, तो देखते हैं कब मार्केट प्रॉफिट बुकिंग के लिए रेडी होता है, बट इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ पे कभी भी एक शार्प सेलिंग आ सकती है। ठीक है, अगर हम एक और चीज़ बात करें तो विक्स के बारे में, तो आज के दिन में विक्स करीब साढ़े तीन परसेंट बढ़ के आया है, तो थोड़ा सा वॉलेटिलिटी बढ़ने के इंडिकेशन भी मिल रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर आप देखोगे 5 ईयर के तो ये अपने सबसे लोएस्ट लेवल पे है जहाँ से ये कंटिन्यूसली सपोर्ट ले लेता है। तो जाहिर सी बात है अब विक्स भी बढ़ सकता है क्योंकि सपोर्ट के आसपास है और मार्केट आपका टॉप पे ट्रेड कर रहा है, तो वहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो विक्स डेफिनेटली यहाँ से जंप कर सकता है। ठीक है, तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे दिल लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।